तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं मैक्रो फीचर के बारे में जो कि Excel का एक बहतरीन फीचर में से एक माना जाता है दोस्तो अगर आपने इसका यूज करना सीख लिया यकीन मानी आप अपना डेर सारा टाइम सेप करने वाले हैं और सीख के आपको काफी मज़ा आने वाला है मैक्रो नाम सुनके आपको लगता होगा कि इसमें प्रोगामिंग है इसमें हमें काफी टाइम देना पड़ेगा ऐसा कुछ भी नहीं है बहुत ही सिंपल है इसे कोई भी यूज कर सकता है इसली और आज हम आपको लाइव एक्जा अब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन परेस नहीं किया तो प्लीज बेल आईकन परेस कर लें जिससे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पौहस्थी रहे क्योंकि यहां आपको बेसिक Excel, Advanced, Excel, Microsoft Office, Power BI, Power Query, Macro, VVA, काफी कुछ नया सीखने को मिलता है, आईए अपने वीडियो के और मूव करते हैं, दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, यहां हमारा item name है, quantity है, amount है, and purchase date है, माली जे एक हम purchase entry कर रहे हैं, यहां हमने example समझाने के लिए आपको data छोटा रखा है, ठीक है, तो हमने यहां item name लिखा, जैसे माली जे लावा mobile, quantity हमने 32 purchase किया, एक करेट क्या है, हमारा 11500, ठीक है, और purchase date हमने लिखा, 24-2022, ठीक है, इतना हमने लिख लिया, अब माली जे मुझे यहां entry बार-बार करनी है, तो मुझे यह delete करना होगा, उसके बाद हम next entry करें इसी तरह हम लोग करते हैं, अगर यह data बड़ा होगा, तो उसमें काफी time लगेगा, है न, तो हमने क्या किया, इसको पहले copy किया था, और यहां transpose कर लिया, तो सेम हमारे field यहां भी आ गई, और हमने just इसको copy किया, और यहां transpose कर लिया, तो यह हमारा हो गया manual तरीका, लेकिन जब हम macro का use इसके लिए करेंगे, तो काफी मज़ा आने वाला है दोस्तों आपको, है न, ध्यान से देखिए का कैसे, ठीक है, यह हमने manually किया, अब हम यह क्या करते है, manual को हटा देते हैं, हम इसे delete मार देते हैं, ठीक है, तो हम यहां फिर से lava mobile लिखा, lava mobile, quantity हमने 32 लिखा, amount ह ठीक है, और purchase date हमने डाला, 24-2022, ठीक है, अब हम क्या करेंगे, just stock in पे click करेंगे, तो आप देखेंगे, यह entry यहां पे आ चुकी है, automatic, मैंने कुछ ना copy किया, ना transpose किया, ठीक है, चलिए दूसरी entry करते है, mouse, quantity 34, rate 1200, and purchase date हमने लिखा, 24-4-2022, ठीक है, अब हम क्या करेंगे, stock in फिर करेंगे, और फिर आप देखेंगे, यह entry आ चुकी है, यानि हम बस just इस पे click करें, यहां से हट के entry यहां चली जारी, हमारे एक data भी maintain हो रहा है, automatic, dynamic मैंने बना दिया, macro का यूज़ करके, बहुत ही simple है, इसका यूज़ आप बड़े label पी भी कर सकते है, daily report बनाने में, आगे हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, लास्ट में, तो वीडियो के अंदर लास्ट तक बने रहेगा, इसको मैंने कैसे किया, पहले इसे हम समझते है, हम क्या करेंगे, इस पूरे को हम delete करते हैं पहले, ठीक है, ध्यान से दिखिए, हम क्या करेंगे, एक यहां entry कर ल अब हमारा main concern क्या है, यहां पर data हमारा automatic आना चाहिए, ठीक है, तो हमने क्या किया थे, सबसे पहले इसको copy किया था, इन पर आये थे, और यह वाली field हमने transpose कर ली थे, इस type से, ठीक है, क्योंकि यह हमारी field same है सब में, ठीक है, और इसको हम यहां से color हटा देंगे, no fill कर दिया ठीक है, और यहां bold, इसका black color कर दिया, इतना काम हमारा हो गया, अब हमारा दूसरा main concern क्या है, इस entry को dynamic हमें यहां put करना है, ठीक है, इसके लिए हम क्या करेंगे, देहान से देखेगा, यह field आप कैसे entry करेंगे, इसको भी मैं आपको समझा देता हूँ, मैं यहां पूरा delete कर करता हूँ, इसको हम यहां से cut कर देंगे, ठीक है, यह अटा दिया, इसके लिए आप क्या करेंगे, insert टैप पे जाएंगे, ठीक है, यहां आप चूच करेंगे, यहां सेप, सेप में आप कोई भी सेप यहां चूच कर सकते हैं, जैसे माली जा हम यह ले लिए, और इसको हमन करेंगे, middle में कर लेंगे, इसकी size बढ़ाना है, size बढ़ा लेंगे, ठीक है, अगर आप इसका background color भी change करना चाहते हैं, तो आप यहां राइट क्लिक करके, यहां से color भी change कर सकते हैं, यहां देखिए, fill का color है, यह जो हमारा color change होगा, outline का भी color change कर सकते हैं, और style भी इसमें द data को इधर ले जाना, अभी देखिए, हम क्लिक करेंगे, तो नहीं आ रहा, cursor हमारा नहीं बना, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, developer tab में जाना है, अगर आपके excel में developer tab enable नहीं है, तो आपको file पर जाना है, more पर जाना है, option पर जाना है, ठीक है, उसके बाद आप जाएंगे, customize ribbon पर जाएंगे, यहां आपका developer tab होगा, enable, इस पर आपको tick करना है, अगर आपका tick नहीं होगा, तो आप देखिए हमारा, okay जैसे अब यह हम करेंगे, यहां देखिए, मेरा developer tab नहीं दिख रहा है, तो आपको क्या करना होगा, more पर जाके, option पर जाके, customize ribbon पर जाके, यहां आ आपको यह developer tab पर tick करना होगा, अब suppose यहां developer tab आ ही नहीं रहा है, तो यहां आपका developer tab होगा, इसको आप यहां पर add करके, यहां पर ले आएंगे, ठीक है, कोई भी problem है, comment करके पूस सकते हम से, और just हम okay प्रेस कर देंगे, तो हमारा developer tab आ गया, इस पर हम click करेंगे, record macro पर हम click क return, ठीक है, यह मैंने नाम दे दिया, आपको अपने requirement के हिसाब से नाम दे सकते हैं, और just हम okay करेंगे, यह लिख रहा है, this syntax of this name is not correct, क्यों लिख रहा है, क्योंकि मैंने इसमें space रखा है, space को हटा देना, आपको space नहीं देना है, 2 word के बीच में, okay कर दिजे, ठीक है, अब इन पर आएंगे, और आपको यहां पर क्या करना है, ट्रांसफोर्स करना है, बहुत ही simple है, अब उसके बाद आप क्या करेंगे, यहां एक row आपको insert कर देना है, ठीक है, अभी मैं आपको detail से समझाओंगा, इतना आपने कर लिया, अब आप क्या करेंगे, फिर से इस data पर आ करेंगे, assign macro करेंगे, यहां देखे, लिखा है न, assign macro, macro का नाम हमने क्या दिया था, stock in, यहां आपका दिखने लगेगा, जो भी नाम आपने दिया है, stock in पर क्लिक करेंगे, और ok कर देंगे, तो यह हमारा assign हो चुका है, अब देखिए, मैं यहां लिखोंगा, लावा, mobile, quantity हम हमने लिखा, जैसे माली, 234, rate 12, 500, और पर्स्टे डेट हमने लिखा, 234, 2022, ठीक है, अब हमने यहां दिखिए हमारा, यह जो करसर है बनने लगा है, हाथ वाला symbol, पहले नहीं बन रहा था, क्योंकि उस पर हमने macro को assign नहीं किया था, अभी हमने macro जो record किया, उसको assign कर दिया है अब हम क्या करेंगे, इस पर just stock in पर click करेंगे, और आप देखेंगे यहां हमारा data law mobile का आ चुका, चलिए एक और entry करते हैं, यह कैसे work करता है, इसको भी मैं आपको समझाओंगा, Samsung quantity मैंने 234, amount माने बारा 300, और date हमने 234, 2022, ठीक है, अब हम क्या करेंगे, फिर से हम क्या करें पर copy किया था, copy करने के बाद हमने एक row insert क्यों किया, इसलिए किया, मालेजे, मैं इसको delete करता हूँ, मैंने इसको delete कर दिया, यह just, मैंने इसको सारे को delete कर देता हूँ, ठीक है, macro record करते से हमें, मैंने क्यों row insert किया था, इसको मैं समझा रहा हूँ, जैसे मैंने यहां लिखा, लावा मोबाइल, ठीक है, क्वांटिटी हमने दिखा 234, एमाउंट हमने लिखा 12300, एंडेट लिखा मैंने 124 2022, ठीक है, मैंने कॉपी किया था, रिकॉर्ड करते से मैक्रो इन पे गये थे, और यहां हमने ट्रांस्पोस किया था, उसके बाद हमने एक रो इंशट किया था, य नीचे आगर आप रो इंशट करेंगे, तो जब आप यहां से स्टॉक इन जैसे करेंगे यहां पे, तो होगा क्या, यहां पे फिगर आ जाएगा और नीचे रो इंशट होगा, जब भी हम न्यू इंट्री करेंगे, फिगर सिर्फ यहीं पे आएगा, और यहां नीचे रो ब्लांक इंशर्ट होता जाएगा, यानि हमारा डेटा मेंटेन नहीं हो पाएगा, जैसे आप देखिए, अब भी मैंने क्या किया, अगर हम यहां पे एक रो इंशर्ट कर देंगे, तो होगा क्या, जब भी हम जैसे माली जी यह हमने एंट्री किये, श्टॉक इन हमने यहां क् भी समझते हैं जैसे मालेजे हमने एक new recording करते हैं macro की ठीक है इसको हम delete कर देते हैं पूरा देखिए हम यहां गए developer tab पे गए record macro मैंने किया macro 12 है इसका नाम ठीक है अब हम क्या करेंगे इसको copy किया हमने ठीक है stop recording अब हम यहां assign पे जाएंगे assign macro पे क्लिक करेंगे और इसको हम 12 वाला assign कर देते हैं यह जो हमारा सबसे last वाला था है ना बारा था ओके चली हो गया अब होगा क्या जैसे मालेजे मैं लिखा लावा मुबाइल ठीक है quantity 22 एमाउंट बारा 300 डेट 214 2022 चली हम एक इंट्री करते है stock in तो चली यहां पे हमारा आ गया चली new entry करते हैं samsung ठीक है quantity 234 एमाउंट बारा 300 अब हम जब stock in करेंगे देखिए क्या होगा यह change हो जाएगा यह देखिए samsung हो गया जो हमारा पुराना data था क्या वो maintain हुआ record नहीं ना इसलिए हमने क्या किया था यहां पे एक row insert कर दिय अब हो गया रहा जैसे हमें stock in यहाँ पे आ रहा है data यहाँ पे data आ रहा है, क्योंकि हमने micro recording करते समय यहाँ पे data लेकर हम आए थे और यहाँ पे row insert कर दिये थे, तो क्या हो रहा है यहां पे data रहा है, एक row insert हो जा रहा है जब भी हम new entry करेंगे data क्या होगा, इसी को replace करेंगा और insert हो जाएगा तिकिन जब हम यहाँ रो insert कर देंगे तो होगा कि जब भी यहाँ new data आएगा जब हम यहाँ stock in पे click करेंगे जब भी यहाँ new data आएगा तो क्या करेगा new data आने के बाद यहाँ पे एक new row insert हो जाएगा जैसे अभी हम assign macro में जाते हैं और यहां हम choose कर लेते हैं मालिजे stock in तो अभी क्या होगा जैसे हम कुछ भी यहां फिकर लिख लेते हैं अब हम जब stock in करेंगे तो क्या होगा इसको मैं हटा देता हूँ यहां पर data तो आएगा यह देखे stock in किया यहां पर data आया लेकिन एक row भी insert होगा अब जब हम दूसरी entry करेंगे तो क्या होगा यहां पर data आएगा और उसके बाद एक row insert हो जागा और पुराना वाले data नीचे जलाएगा तो इस तरह हमारा पुराना data भी maintain होता रहेगा जैसे यह देखिए अब क्या होगा new data आयेगा stock in किया new data आया और एक row insert हो गया तो इस तरह हम macro का use करके अपना काफी date सारा time save कर सकते हैं इसके लिए आप invoice में भी इसका use कर सकते हैं अगर आपको कोई invoice है जो print out करते हैं आप चाहते हैं उसका record maintain करना तो उसमें भी macro का use करके आप अपना data record कर सकते हैं save कर सकते हैं इस तरह से उसके बाद आप जो अपने daily routine work में जो आप data prepare करते हैं जैसे आप data download करके report बनाते होंगे तो उसमें भी आप macro का use करके report को within 2 second में within 2 second में आप ready कर सकते हैं आपको daily यादा घंटा एक घंटा report बनाने में लगता है morning में वो आप macro का use करके within 2 second में ready कर सकते हैं अगर आपको नहीं आता तो comment करके मुझसे पूछ सकते हैं Instagram पे मुझे follow कर लिजे वहां message करके पूछ सकते हैं अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like, share, comment कर दीजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जय हिन